सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए इस बेल आइकॉन को लेटेस्ट news सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने मंगलवार के दिन आगामी विधानसभा के मद्देनजर सूबे की राजनीति को एक नई दिशा दे दी है। उन्होंने सपा के गढ़ में मैनपुरी में इस बात के साफ साफ और मजबूत संकेत दे दिए हैं कि उत्तर प्रदेश के आगामी चुनाव चाचा शिवपाल सिंह यादव के साथ मिलकर लड़ा जाएगा। Akhilesh yadav ने कहा कि सूबे की भावी राजनीति को लेकर अक्सर उनके अपने चाचा से फोन पर बात होती रहती है। मैनपुरी में मीडिया के एक सवाल के जवाब देते हुए स्पष्ट कहा कि वे अपने चाचा शिवपाल सिंह के लिए सूबे की कई सीटें छोड़ देंगे। उन्होंने कहा कि अभी चाचा शिवपाल का छोटा दल है। उन्होंने कहा कि उनके लिए चाचा शिवपाल पहले भी सम्मानीय थे और अब भी हैं, उनका पूरा सम्मान रखा जाएगा। मंगलवार को मैनपुरी में मीडिया के समक्ष दिए सपा सुप्रीमो akhilesh yadav के दिए इस बयान ने सूबे में होने जा रहे आगामी विधानसभा चुनाव में अब सपा की रणनीति का खुलासा कर दिया है। उनके इस बयान से यह तय हो गया है कि आगामी विधानसभा चुनाव चाचा व भतीजा मिलकर लड़ेंगे। अखिलेश के इस बयान से यह भी साफ हो गया है कि चाचा भतीजे के बीच चली आ रही खटास अब कम होने लगी है। कहने का मतलब चाचा भतीजे के दो दिल अब मिल रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे। मंगलवार को सपा प्रमुख akhilesh yadav ने अपने पिता एवं सांसद मुलायम सिंह यादव के प्रतिनिधि देवेंद्र सिंह यादव के आवास पर शोक संवेदना व्यक्त करने पहुंचे। इसके बाद वह मीडिया से मुखातिब हुए। अपने इस महत्वपूर्ण बयान के बाद उन्होंने भाजपा को आर एस एस का राजनीति प्रकोष्ठ बताते हुए दुनिया की सबसे झूठी पार्टी भी बताया है। समाजवादी पार्टी सपा के मुखिया एवं पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आर एस एस और भारतीय जनता पार्टी भाजपा को लेकर बड़ा बयान दिया है। मंगलवार को मैनपुरी पहुंचे akhilesh yadav ने कहा, भाजपा आर एस एस का राजनीतिक प्रकोष्ठ है। उन्होंने भाजपा को देश दुनिया की सबसे झूठी पार्टी भी बताया। akhilesh yadav ने कहा कि सूबे की सरकार डबल इंजन की सरकार है, जिसके ड्राइवर भाग गए हैं। डबल इंजन की सरकार चलाने वाले लोगों को विकास दिखाई नहीं दे रहा है। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार में किसानों की आय दोगुनी नहीं हुई, डीजल पेट्रोल सहित अन्य जरूरी सामान के दाम दोगुने हो गए। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि युवाओं के पास रोजगार नहीं है, नौकरी नहीं है, पुलिस और फौज में भर्ती नहीं कर पा रहे हैं। उन्होंने कहा कि भाजपा आर एस एस का प्रकोष्ठ है, इसलिए इस पर ध्यान नहीं देना है, विकास, रोजगार और बेरोजगार पर ध्यान देना है। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय संपत्ति बेची जा रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा ने अपने संकल्प पत्र को कूड़े में फेंक दिया है, इसलिए चुनाव से पहले अलग अलग मुद्दे उठा रही है। सपा प्रमुख ने लोगों से आह्वान किया कि भाजपा से और उसके झूठे प्रचार से बचे।